हंड्रेड डेज ऑफ कोड में तो मजा आप लोग को भी आ रहा है, आई नो दैट। आज के इस वीडियो में हम लोग टपल के बारे में पढ़ेंगे। देखो लिस्ट के बारे में जो हमने पढ़ा था वो काफी यूजफुल थी, हमने उसके बहुत सारे मेथड्स को देखा था और हम लोगों ने ये भी देखा था कि ये जो लिस्ट होती है इसके साथ क्या क्या हम लोग कर सकते हैं। अब एक और डेटा टाइप होता है Python के अंदर जिसका नाम होता है tuple, and it is equally useful क्योंकि आप लोग टपल को चेंज नहीं कर सकते और इसके कुछ इंपॉर्टेंट मेथड्स भी होते हैं जिनके बारे में मैं आप लोग को आज बताने वाला हूँ। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। जिस तरह से हम लोगों ने लिस्ट के बारे में देखा था, टपल भी बहुत ही सिमिलर होती है लिस्ट के, बस डिफरेंस ये होता है कि आप टपल को चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। और टपल को बनाने के लिए मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर कुछ इस तरह से करूँगा, T U P is equal to लिखूंगा और इस तरह के ब्रैकेट्स का इस्तेमाल करूँगा, ठीक है। मैंने इस तरह के ब्रैकेट्स का इस्तेमाल किया और इसके अंदर वैल्यूज़ को लिख दूंगा वन फाइव सिक्स। मैं अगर इसका प्रिंट करूँगा टाइप, मैं कहूँगा टाइप ऑफ टी यू पी, और इसी के साथ साथ अगर मैं टी यू पी को प्रिंट करूँगा तो मुझे दोनों वैल्यूज़ प्रिंट होकर मिल, तीनों वैल्यूज़ प्रिंट होकर मिलेंगी और मुझे क्लास टपल मिलेगा। अगर इसमें दो एलिमेंट्स होते कुछ इस तरह से तो वन और फाइव मुझे देखने को मिलता और ये चीज़ सेम देखने को मिलती। व्हाट अबाउट अगर इसमें सिर्फ एक एलिमेंट होता, तब देखो यहाँ पर एक कन्फ्यूजन हो जाएगा। और ये देखो क्लास इंट हो गया। अब आपको यार ये मैंने टपल बनाया एक एलिमेंट का, ये इंट क्यों दिखा रहा है? तो ये एक सबसे बड़ा कन्फ्यूजन होता है Python डेवलपर्स का। अगर आप लोग एक एलिमेंट का टपल बना रहे हो तो कॉमा इज नेसेसरी, आपको एक कॉमा लगाकर छोड़ना पड़ेगा, वरना Python कंफ्यूज हो जाएगा कि आप वन, सिर्फ वन वैल्यू को ब्रैकेट में लिखकर लिख रहे हो इंटीजर को, या फिर आप एक नया टपल बना रहे हो। Python कंफ्यूज हो जाएगा। इसलिए Python कंफ्यूज ना हो, आपको वन कॉमा इस तरह से लिखना है। रन करो इस तरह से और आप लोग देखो क्लास टपल, एक एलिमेंट का टपल यहाँ पर बन गया है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देखो tuples are ordered collection of data items, they store multiple items in a single variable. Tuple items are separated by commas and enclosed within round brackets, ठीक है। टपल्स अनचेंजेबल होते हैं, यानी कि आप लोग टपल्स को चेंज नहीं कर सकते। लिस्ट अगर होती है, अगर ये एक लिस्ट होती, ठीक है, तो मैं कुछ इस तरह से कर सकता था कि two zero is equal to ninety और उसके बाद ये टपल चेंज, इसकी जो जीरोथ वैल्यू है वो चेंज हो जाती। बट यहाँ पर आप लोग देखो कि टाइप एरर आ गया कि tuple object does not support item assignment. अगर इसके अंदर और भी बहुत सारी वैल्यूज़ मैं डाल देता कुछ इस तरह से और इसको रन करता, तब आप लोग देखो कि सेम एरर यहाँ पर आ रहा है। बट हाउ अबाउट अगर यही एक लिस्ट होती, अब इसका नाम मैंने टप ज़रूर लिखा हुआ है लेकिन ये एक लिस्ट है अभी, स्क्वायर ब्रैकेट अगर मैंने यहाँ पर लिख दिया, देखो टाइप ऑफ टप भी एक लिस्ट दिखाएगा, तो इसकी जो फर्स्ट वैल्यू है वो चेंज हो गई। देखो तो लिस्ट में तो मैं कर सकता हूँ चेंज, टपल को चेंज नहीं कर सकता। अब आप कहोगे यार ये फिर टपल मैं यूज़ क्यों करूँ, मैं लिस्ट ही यूज़ करूँगा ना, चेंज भी कर सकता हूँ, सब कुछ हो सकता है। नहीं बॉस, ऐसे काम नहीं होता है, ठीक है। होता क्या है ना कि कभी-कभी आप चाहोगे इंटेंशनली कि चीज़ें चेंज ना हो। जैसे मान लो आप एक कांस्टेंट बनाना चाहते हो, काइंड ऑफ एक कांस्टेंट लिस्ट बनाना चाहते हो जो आप चाहते हो कि चेंज हो ना गलती से भी, और बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोग्राम पे काम कर रहे हो आप, तो आप चाहोगे कि गलती से भी कोई इसको चेंज ना कर दे, ठीक है। तो आप लोग जो है टपल को इस्तेमाल करोगे। अब यहाँ पर मैंने एग्जांपल दिया हुआ है टपल का, दोनों को प्रिंट किया है। टपल के अंदर भी सेम चीज़ होती है, अगर मैं इसके अंदर एक वैल्यू दे दूँ इस तरह की, एक स्ट्रिंग दे दूँ तो स्ट्रिंग भी यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो क्लास टपल है, लेकिन यहाँ पर जो है ये कुछ इस तरह से प्रिंट हो रहा है, ठीक है। आई होप कि आप लोग को ये चीज़ समझ में आ रही है। और बाकी ऑलमोस्ट सारी चीज़ें सेम है एक्सेप्ट द फैक्ट कि आप लोग इसको चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। आप इसमें कुछ और वैल्यूज़ भी डाल सकते हो दूसरे डेटा टाइप की, वो भी चलेगा, बट आप लोग यहाँ पर जो है आ, इसको चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। अब अगर मैं मान लो प्रिंट करता हूँ टी यू पी ज़ीरो को, मान लो मैं टी यू पी ज़ीरो को प्रिंट करता हूँ एंड मैं इसके बाद टी यू पी वन को करता हूँ, टी यू पी टू को करता हूँ, T U P thirty four को करता हूँ। थर्टी फोर को तो करूँगा तो एरर आएगा क्योंकि थर्टी फोर इंडेक्स एग्जिस्ट ही नहीं करती है, तो देखो tuple index out of range. लेकिन यहाँ तक प्रोग्राम रन होगा और आपको देखने को मिलेगा वन, टू और सेवेंटी सिक्स, जो कि जीरोथ, फर्स्ट और सेकेंड इंडेक्स पर मौजूद है, ठीक है। आई होप कि ये चीज़ आपको समझ में आ गई। तो इस तरह से हम लोग जो है टपल की इंडेक्सिंग कर सकते हैं। पॉजिटिव इंडेक्सिंग और नेगेटिव इंडेक्सिंग टपल में भी एग्जैक्टली सेम होती है, जिस तरह से हमने लिस्ट की बात की थी। तो अगर मान लो यहाँ पर किसी ने आपको टपल माइनस वन लिख कर दे दिया तो आप क्या करोगे, माइनस वन को प्रोसेस नहीं करोगे, आप देखोगे इसकी लेंथ क्या है, तीन दो पाँच, फाइव माइनस वन फोर होता है, तो ये टपल फोर लिखा हुआ है, टू फोर लिखा हुआ है, zero one two three four, ठीक है। तो ये थर्टी टू लिखा हुआ है। इनफैक्ट मैंने इसकी लेंथ गलत निकाली है, आई एम सॉरी, इसकी लेंथ है, प्रिंट ही कर लेते हैं ना यार, लेंथ क्या दिक्कत आ रही है, लेंथ प्रिंट ही कर लेते हैं, डबल क्लिक एल ई एन, ठीक है। इस तरह से मैं लेंथ को इसकी प्रिंट कर लेता हूँ, देखता हूँ कितनी है। लेंथ है इसकी सेवन, तो सेवन माइनस वन होता है सिक्स, तो zero one two three four five six, इसलिए देखो ट्रू प्रिंट हो गया, ठीक है। तो नेगेटिव इंडेक्सिंग को ऐसे रिजॉल्व कर सकते हैं जैसे हमने ऑलरेडी देखा था लिस्ट के केस में, ठीक है। अब यहाँ पर आप ये चेक कर सकते हो, if three forty two in tup, yes three forty two is present in this tuple, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग कर सकते हो, ठीक है। अब इसको रन कर दो और आपका काम जो है वो हो जाएगा, ठीक है। तो देखो 342 is present in this tuple आपको प्रिंट होकर मिल गया। अगर मैं इसी को 3421 कर दूं तो ये चीज़ प्रिंट नहीं होगी क्योंकि ये कंडीशन जो है वो फॉल्स में वैल्यूएट हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से चेक किया जा सकता है आइटम को कि वो प्रेजेंट है या नहीं है। सिमिलरली जिस तरह से हमने स्लाइसिंग की बात की थी लिस्ट में, उसी तरह हम यहाँ पे भी स्लाइसिंग की बात कर सकते हैं, ठीक है। स्लाइसिंग की जा सकती है टपल की, लेकिन अब आप लोग कहोगे स्लाइसिंग कर सकते हैं तो चेंज कर सकते हैं टपल को, ऐसा नहीं है। स्लाइसिंग करने के बाद एक नया टपल रिटर्न होता है, तो टी यू पी जो है वो चेंज नहीं होता है, एक नया टपल बन जाता है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ tup two is equal to tup और मैं लिख दूँ यहाँ पर वन से लेके फोर तक, तो एक नया टपल बनेगा। तो मैं अगर यहाँ पर प्रिंट ट्यूब टू करूँ तो एक नया टपल बनकर मुझे रिटर्न हो जाएगा, जो कि टू से स्टार्ट होगा और थ्री फोर्टी टू तक चलेगा, ठीक है। ज़ीरो वन टू थ्री, ये माइनस वन इंडेक्स तक, ज़ीरो वन टू थ्री, तो टू सेवेंटी सिक्स और थ्री फोर्टी टू रहेंगे। बिल्कुल जिस तरह से हमने लिस्ट की स्लाइसिंग की बात की थी उसी तरह से हम लोग टपल की स्लाइसिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। अब सिमिलरली जिस तरह हमने लिस्ट को प्रिंट किया था सारे एलिमेंट्स को, वो हम यहाँ भी कर सकते हैं, ठीक है। काफ़ी सिमिलर है चीज़ें। नेगेटिव इंडेक्सेस को पॉजिटिव इंडेक्सेस में कन्वर्ट कर सकते हैं। कभी भी आपको इस तरह का कुछ देखने को मिले तो जहाँ पर ब्लैंक है वहाँ पर आप ज़ीरो लगा दो। यहाँ पर अगर बाद में ब्लैंक है तो आप लेंथ ऑफ दिस टपल लगा दो, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको लिस्ट में बताया था कि यार अगर कोई आपको इस तरह की बात लिखता है टू ज़ीरो टू ब्लैंक, तो ब्लैंक की जगह पर आप लेंथ ऑफ टपल लिख दो। अगर कोई इस तरह से लिखता है दिस टू फोर या दिस टू थ्री लिखता है कोई आपको इस तरह से, तो आप यहाँ पर ज़ीरो लगा दो, पाइथन ऑटोमेटिकली ज़ीरो लगा देगा यहाँ पर। अगर ये चीज़ खाली है तो क्या लगाएगा, लेंथ ऑफ दिस टपल लगाएगा यहाँ पर, ठीक है। आई होप ये चीज़ क्लियर है आपको। लिस्ट में जैसे होता था बिल्कुल वैसे ही होता है यहाँ पर भी, ठीक है। सो आई होप कि आप लोग को ये चीज़ समझ में आ गई। टपल को मैं चाहता हूँ कि आप सारे मेथड्स को ट्राई करो, एक तरह से रिविजन कर लो लिस्ट का टपल की सहायता से। कैसे करोगे, स्लाइसिंग करो, स्लाइसिंग का रिवीजन हो जाएगा, जैसे लिस्ट में होती है वैसे ही टपल में होती है। फिर इसके बाद इन कीवर्ड का इस्तेमाल करो, जैसे लिस्ट में होता है वैसे ही टपल में होता है। डिफरेंस बस यही है कि टपल को आप चेंज नहीं कर सकते, आप उसकी वैल्यू को चेंज नहीं कर सकते, आप उसकी लेंथ को चेंज नहीं कर सकते। एक बार बना दिया टपल तो या तो आप नया टपल बनाओगे, वरना आप जो एग्जिस्टिंग टपल है उसको चेंज नहीं कर सकते। टपल्स आर इम्यूटेबल, ठीक है, strings are immutable, list are mutable, ठीक है, याद रखना इस बात को। अगर आपने अभी तक एक्सेस नहीं करी है Playlist तो इसको ज़रूर से एक्सेस करें। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.